शुरू करते हैं कुछ और बेसिक कंपाउंड से। ISOMERISM, मेटामेरिज्म, मेटामेरिज्म कौन दिखाते हैं पहले तो ये बताओ। पॉलीवैलेंट फंक्शनल ग्रुप, अब मुझे ये बताएं पहले पॉलीवैलेंट कौन सा फंक्शनल ग्रुप है। देखिए सबसे पहले बात करते हैं पॉलीवैलेंट, अगर हम बात करते हैं ये हमारे लिए पॉलीवैलेंट है, सही है। पॉलीवैलेंट पोजीशंस अलग-अलग हमारे लिए हो गई। क्या हमारे लिए ये पॉलीवैलेंट है? हाँ, ये हमारे लिए पॉलीवैलेंट है। क्या ये हमारे लिए पॉलीवैलेंट है? हाँ, ये भी पॉलीवैलेंट है, ठीक है। तो कुल मिला के हम इन सबको पॉलीवैलेंट कह सकते हैं। सबसे पहले इसका ध्यान मेरे लिए ईथर में आया, ठीक है। तो हम इसको पॉलीवैलेंट हम यहाँ बात कर सकते हैं कि किसी भी फंक्शन ग्रुप में जो दोनों वैलेंसी है उनमें एल्काइल ग्रुप का ट्रांजिशन होना, पूरी तरह से नहीं चेंज हो जाना। जैसे अगर 1 डिग्री एमाइड 2 डिग्री एमाइड में चेंज हो गया तो फिर वो फंक्शनल हो जाएंगे। 1 डिग्री का 1 डिग्री रहना चाहिए, फंक्शन नहीं चेंज होना चाहिए। तो ये दे सकते हैं। पहले कौन दे सकता है? सबसे पहला question given by this compound, given by following, कौन देगा? ये देंगे। दूसरा पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट तो ये क्लियर है। दूसरा point, functional group should not be change. अगर वो चेंज हो गया तो गए आप, फिर आपका ये मेटामेरिज्म नहीं कहला के क्या कहलाएगा? फंक्शनल आइसोमर्स कहलाएगा। तो functional group, group should be same, should be same, functional group should be same. तीसरा पॉइंट, जो भी हमारे लिए एल्काइल ग्रुप है around, uh, polyvalent function groups are different, functional group is different.
ठीक है, तो शुरुआत करते हैं हम कुछ छोटे-छोटे एग्जाम्पल से। देखो इधर मैं एमीन ले रहा हूं, एन, सारी एमीन में एक दो तीन चार, हाँ ऐसा कुछ लेने की कोशिश कर रहा हूं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन वाली। देखते हैं कौन किसका क्या लगता है। एक दो तीन चार पाँच छः, बची हुई नाइट्रोजन की वैलेंसी एच। एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है एक और लेना है, एक दो तीन छः, एक और देखते हैं हम। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ज़्यादा ही हो गए, ठीक है छः लाना है, नहीं तो कंपाउंड ही अलग हो जाएगा। एक दो तीन पक्का, और ये हमारे पास हो गए एक दो तीन छः हो गए। तो अब मेरे को बताओ ये एक दूसरे के क्या है? फंक्शनल आइसोमर्स। बोलो यस, क्योंकि इनमें वन डिग्री और एक थ्री डिग्री है, ये दोनों थ्री डिग्री है, दो दो दो, जबकि यहां पर क्या था दो तीन एक। ये एक दूसरे के क्या है? मेटामर्स आइसोमर्स। ये एक दूसरे के क्या है? ये भी थ्री डिग्री, ये भी थ्री डिग्री। कैसे? एक दो तीन चार पाँच छः बराबर कार्बन है। ये एक दूसरे के क्या है? फंक्शनल आइसोमर्स। ये एक दूसरे के क्या है? फंक्शनल आइसोमर्स। ये एक दूसरे के साथ क्या है? ये भी टू डिग्री है, ये भी टू डिग्री है, ग्रुप चेंज दिख ही रहा है, मेटामर्स आइसोमर्स। कौन सा वाला बेटा? देखो कितने, ये एक दूसरे के साथ क्या है, ये भी टू डिग्री है, ये भी टू डिग्री है, इसके साथ ऑब्वियसली हाइड्रोजन है एक। कार्बन काउंट करो, एक दो तीन चार पाँच छः, तीन तीन छः। हाँ बोलो।
ये दोनों एक दूसरे के साथ नहीं होंगे। कहाँ है? फंक्शनल आइसोमर्स है, बिल्कुल सही कहा। और ये एक दूसरे के साथ क्या है? ये भी एफ आई है। और ये एक दूसरे के साथ क्या है? ये भी एफ आई है। और ये एक दूसरे के साथ क्या है? टू डिग्री टू डिग्री। अगर टू डिग्री टू डिग्री आ रहा है दोनों तो फिर एम आई। सही है, बिल्कुल सही बना दिया, कहीं कोई दिक्कत अब? अच्छा, इन दोनों एग्जाम्पल को देख के बताओ मेरे को, ये एक दूसरे के एफ आई है या जी आई है या एम आई है? मैंने एम आई लिखा, क्या सही हूं मैं? ये भी एस्टर कहलाता है, ये भी एस्टर कहलाता है। फंक्शन ग्रुप चेंज हो रहा है क्या? नहीं ना। एल्काइल ग्रुप चेंज हो रहा है? हाँ। इसका नाम क्या होगा? आईयूपीएसी नेम क्या होगा इसका? कर क्या रहा है? इतना पढ़ने के बाद इसका आईयूपीएसी नेम होगा मिथाइल, क्योंकि मेन फंक्शन ग्रुप यही है तो मिथाइल पहले लिखना ही पड़ेगा। मिथाइल बेंजीन कार्बेनोएट। कार्बेन, आपको क्या लगता है? आ, हाँ, सोचिए, बताओ जल्दी से। तो मैं यहाँ पर ओएट लगाता हूँ, कार्बे ओएट हमारे पास है, कार्बेनोएट या कार्बोक कार्बोक्सिलेट, सही है पक्का? कोई डाउट? इसका क्या नाम होगा? क्या ये सही है क्या? सोच के बोलो।
एक्चुअल में पहले ये वाला ग्रुप दिया जाता है ऑक्सीजन के पहले वाला, अपन ने कभी इसके लिए वो सही था, ये इसका आंसर हो जाएगा। इसके लिए आंसर क्या जाएगा, फिनाइल पहले आएगा, फिनाइल मेथेनॉइड, खत्म। अब सही है, मेथेनॉइड कहाँ आएगा, दो कार्बन है यार, कर क्या रहे हो, एथेनॉइड, बस खत्म। और इसका आंसर जो आपने पहले वाले का दिया है वो है, लिखें इसको।